नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए ravindranathtagore जी की कहानी दुर्बुद्धि। पुरखों की दहेली छोड़नी पड़ी। क्यों छोड़नी पड़ी सो खुलासा से नहीं करूँगा, उसका कुछ आभास ही दे दूंगा। मैं एक कस्बे में डॉक्टरी करता था। पुलिस के थाने के सामने ही मेरा घर था। यमराज के साथ मेरी पटती थी और उससे भी कुछ बढ़कर दरोगा जी के साथ भी तालमेल था। अतएव नर और नारायण की जोड़ी से जगत का जितना उपकार हो सकता है उसे मैं बखूबी जानता था। जैसे रतन से आभूषण की और आभूषण से रतन की शोभा होती है, वैसे ही मेरी मध्यस्थता से दरोगा की और दरोगा की मध्यस्थता से मेरी उत्तरात्तर आर्थिक श्रीवृद्धि होने लगी। इन्हीं घनिष्ठ कारणों से वर्तमान नियम के अनुसार सुशिक्षित अंग्रेजी जदा दरोगा जगन्नाथ प्रसाद के साथ मेरी गहरी दोस्ती थी। उनके यहाँ उन्हीं की रिश्तेदार एक लड़की रहती थी, उसके और कोई ना था। दरोगा साहब उससे ब्याह कर लेने के लिए मुझसे प्रायः कहा करते थे। मेरे एक लड़की थी, उसका नाम था चुन्नी। उसकी माता मर गई थी। अपनी दुलारी लड़की मुझसे सौतेली माँ को नहीं सौंपी गई। हर साल कितने ही मुहूर्त निश्चित होकर भी टल जाते थे। मेरे सामने ही कितने योग्य और अयोग्य वर मियाने में चढ़कर ब्याहने के लिए गए। किसी किसी बारात में मैं दावत खाकर मैं भी जैसे का तैसा अपने घर लौट आया। चुन्नी बारह वर्ष की हो गई, तेरहवां लगा। मुझे आशा थी कि मैं शीघ्र ही इतना रुपया जमा कर लूंगा कि किसी अच्छे बड़े घर में बेटी का ब्याह कर दूंगा और यह काम पूरा होते ही और एक शुभ काम की तैयारी में मन लगा सकूंगा। इन्हीं बातों पर विचार कर रहा था कि मुंशीगंज के केदारनाथ सुकूल आकर मेरे पैर पकड़कर रोने लगे। उनसे मालूम हुआ कि उनकी विधवा कन्या रात को एकाएक मर गई है। केदारनाथ के शत्रुओं ने थानेदार को एक गुमनाम चिट्ठी लिखी कि उस लड़की के गर्भ रह गया था और गर्भ गिराने में ही उसकी जान गई है। इस समय पुलिस केदारनाथ को तंग कर रही है और लाश को जांच के लिए अस्पताल ले जाना चाहती है। ताजे कन्या के शोक के ऊपर इतना बड़ा अपमान केदारनाथ के लिए असहनीय है। मैं डॉक्टर भी हूँ और दरोगा का दोस्त भी, इसी से वे मेरी शरण में आए हैं। लक्ष्मी देवी जब चाहती हैं तब किस रूप में किस तरह बिना बुलाए कभी सदर दरवाजे से और कभी खिड़की से भी आ जाती हैं। मैंने सिर हिलाकर कहा, मामला बेढब है। दो एक कल्पित उदाहरण भी दिए। कांपते हुए बुढ़े केदारनाथ बच्चे की तरह रोने लगे। विस्तार से कहने की जरूरत नहीं, बेटी की लाश को जलाने की सुविधा प्राप्त करने में केदारनाथ को फकीर हो जाना पड़ा। मेरी कन्या चुन्नी ने आकर करुण स्वर से पूछा, बाबू वह बुढ़ा तुम्हारे पैर पकड़कर क्यों रो रहा था? मैंने उससे डांट कर कहा, अरे जा जा, तुझे इन बातों से क्या मतलब। इस मामले में रुपया मिल जाने से किसी अच्छे घराने में लड़की को ब्याहने की सुविधा हो गई।
वर पहले से ही खोज रखा था, ब्याह का दिन निश्चित हो गया। एक ही लड़की थी और कोई लड़का वाला तो था नहीं। धूमधाम से में कुछ कसर न रखी। घर में स्त्री ना थी, पड़ोसियों ने आकर खासकर दरोगा साहब के घर की औरतों ने दया करके बड़ी सहायता की। जिसको मैंने फकीर कर दिया था, उन कृतज्ञ केदारनाथ ने भी बहुत मेहनत की। तेल के दिन रात के तीन बजे से चुन्नी की तबीयत बहुत खराब हो गई, उसे हैजा हो गया। रोग धीरे धीरे असाध्य हो चला। बहुत चेष्टा करने के उपरांत निष्फल दवाओं की शीशियां जमीन में पटक कर मैं केदारनाथ के पास दौड़ा गया। जाकर उसके पैरों पर गिर पड़ा और कहने लगा, क्षमा करो भाई, मुझ पापी को क्षमा करो, मेरे एक ही लड़की है। केदारनाथ ने घबराकर कहा, डॉक्टर साहब आप यह क्या कर रहे हैं? मुझ पर आपका बड़ा भारी ऋण है, आप मेरे पैर न छुए। बिना किसी अपराध के आपका सर्वनाश करने के कारण ही आज मेरी कन्या मर रही है। सब लोगों के सामने ही मैं रोते हुए चिल्ला चिल्ला कर कहने लगा कि भाई, मैंने इस भले आदमी का सर्वनाश किया है, मैं उसका दंड अपने सिर पर लेने को तैयार हूँ, भगवान मेरी चुन्नी की रक्षा करे। अब मैं बूढ़े केदारनाथ की जूतियां उठाकर अपने सिर पर मारने लगा। बूढ़े ने सट पटाकर मेरे हाथ से जूती छीन ली। दूसरे दिन दस बजे चुन्नी इस लोक से चल बसी। उसके दूसरे ही दिन दरोगा साहब ने कहा, अजी सब काय की देर है, ब्याह करना डालो, बिना ब्याह किए तुम्हारा गुजर नहीं हो सकता। मनुष्य के अति दारुण दुख शोक के प्रति ऐसी निष्ठुर अश्रद्धा प्रकट करना शैतान को भी नहीं सोता। किंतु कई मामलों में दरोगा को मैं ऐसे मनुष्यत्व का परिचय दे चुका था कि कुछ कहने की गुंजाइश न थी। दरोगा की दोस्ती ने उस दिन चाबुक सा मारकर मेरा अपमान किया है। हृदय में चाहे जितनी व्यथा हो, कर्म चक्र बराबर चलता ही रहता है। मेरा भी खाना पीना, सोना जागना, चलना फिरना सब काम पहले की तरह होता रहा। नित्य के कामकाज से छुट्टी मिलने पर जब मैं अकेला बैठता तब वही चुन्नी का करुण प्रश्न कानों में गूंजने लगता, बाबू वह बुढ़ा तुम्हारे पैर पकड़कर क्यों इस तरह रो रहा था? मैंने गरीब केदारनाथ के घर की मरम्मत अपने खर्चे से करा दी। अपनी दुधारू गाय भी उन्हें दे डाली। उनकी जो कुछ जमीन रहन हो गई थी वह भी छुड़ा दी। कुछ दिन तक ताजे शोक की दुस्सह वेदना के मारे सन्नाटे में संध्या के समय और रात को मुझे यही जान पड़ता कि परलोक में भी चुन्नी को पिता के निष्ठुर कुकर्म के कारण शांति नहीं मिलती। वह मानो व्यथित होकर बारंबार मुझसे वही प्रश्न करती है, बाबू तुमने ऐसा क्यों किया? कुछ दिन तक ऐसा हो गया कि किसी गरीब की दवा करके उससे कुछ लेने को जी ना चाहता था। किसी छोटी लड़की के बीमार होने पर जान पड़ता मानो मेरी चुन्नी ही रोग भोग रही है। बरसात में पानी बरसने से गांव के चारों ओर पानी ही पानी दिख पड़ता था। उस दिन भी सवेरे से पानी बरस रहा था। जमींदार के यहाँ से बुलावा हुआ। मुझे लेने के लिए उनके यहाँ से डोंगी आई थी। मल्लाह बार बार मुझसे जल्दी जल्दी चलने को कह रहा था। पहले अगर कभी ऐसे समय में मुझे बाहर जाना पड़ता था तो चुन्नी छाता लाकर मुझे देती थी और आंधी पानी से अपनी बचत के लिए बार बार सावधान कर देती थी। आज सूने घर में मुझे ही छाता खोजना पड़ा और साथ ही साथ ही चुन्नी की याद आ जाने से आंखों में आंसू भर आए।
किसी तरह आंसू पहुंचकर मैं बाहर आया। डोंगी थाने के नीचे के हट पर बंधी हुई थी। वहां आकर मैंने देखा एक किसान लंगोटी मारे खड़ा हुआ पानी में भीग रहा है। मैंने पूछा, क्या हुआ रे? मालूम हुआ कल रात को समय उसकी लड़की को सांप ने डस लिया। वह अभागा किसी दूर के गांव से रिपोर्ट करने थाने में आया था। उसके साथ लाश भी थी। मैंने देखा उसने अपनी धोती खोलकर उसमें एक लाश को ढक रखा है। जमींदार के बिगड़े दिल मल्लाह ने चट ढोंगी खोल दी। मैं एक बजे के समय वहां से लौट आया। उस समय भी देखा कि वह आदमी लाश के पास बैठा हुआ पानी में भीग रहा है। अभी तक उसे दरोगा साहब के दर्शन नहीं मिले। मैंने घर जाकर उसके खाने के लिए कुछ पूरी तरकारी भेज दी, पर उसने उसे छुआ तक नहीं। जल्दी से भोजन करके मैं फिर जमींदार के रोगी को दवा देने गया। शाम को वहां से लौटने पर भी देखा कि वह आदमी जहाँ का तहाँ बैठा हुआ पूछने पर कुछ जवाब नहीं दे सकता, केवल मुंह की ओर ताकता है। जान पड़ा कि इस समय वह नदी, वह गांव, वह थाना और बदली से घिरी हुई जल परिपूर्ण पृथ्वी पर सब स्वप्न के समान जान पड़ रहा है। बार बार पूछने पर मालूम हुआ कि एक बार एक सिपाही ने आकर पूछा था कि टेंट में अभी कुछ है? किसान ने कहा, मैं बहुत ही गरीब हूँ, मेरे पास एक पैसा भी नहीं। सिपाही ये कहकर चला गया, तो फिर यूं ही बैठे रहो बेटा जी। ऐसा दृश्य मेरे लिए कुछ नया ना था। थाने में अक्सर ऐसी बातें देखने को मिलती थी, किंतु आज मुझसे यह दृश्य ना देखा गया। मेरी चुन्नी का करुणागर्द अस्पष्ट स्वर सारे आकाश में जैसे व्याप्त हो गया। कन्या शोकग्रस्त और निरुपाय किसान का अपरिमित दुख मुझसे पीड़ित करने लगा। दरोगा साहब बेत के मोड़े पर बैठे आराम से चुरुट पी रहे थे। बेटी के ब्याह के लिए चिंतित उनके एक नातेदार अपनी चिंता मेरे गले मरने के लिए आज ही आए थे। पास ही चटाई पर वे दरोगा से बातचीत कर रहे थे। मैं एकदम से आंधी की तरह झपटता हुआ वहां पहुंचा। मैंने चिल्लाकर कहा, आप आदमी हैं या पिशाच? कहकर दिन भर की कमाई के पांच रुपए दरोगा साहब के सामने फेंक दिए और कहा, अगर रुपए चाहिए तो ये लीजिए, जब मरिएगा तब साथ ले जाइएगा। इस बेचारे किसान को छुट्टी दीजिए, बेचारा अपनी लड़की की लाश को ठिकाने लगा आवे। बहुत से सताए गए लोगों के आंसुओं से सींच कर दरोगा के साथ मेरी दोस्ती की बेल जो लहलहा उठी थी, वह इस झोंके में जड़ से उखड़ गई। थोड़ी देर बाद दरोगा के पैर पकड़े सुशीलता और सज्जनता का उल्लेख करके उनकी बहुत खुशामद की और अपनी मूर्खता का उल्लेख करके अपने को अनेक धिक्कार दिए, मगर अंत को मुझे अपने बाप दादे की दहेली को छोड़ना ही पड़ा।